इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Graniset 1 Tablet एक एंटीमेटिक दवा है जिसका इस्तेमाल आमतौर पर किसी सर्जरी, कैंसर ड्रग थेरेपी या रेडियोथेरेपी के कारण होने वाली मतली और उल्टी को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। Graniset 1 Tablet कैंसर के इलाज से जुड़े दूसरे साइड इफेक्ट से राहत नहीं दिलाएगा। मोशन सिकनेस के कारण होने वाली उल्टी पर भी इसका बहुत कम प्रभाव पड़ता है। आपको यह दवा अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई मात्रा और अवधि में ही लेनी चाहिए, लेकिन इस दवा को एक निश्चित समय पर लेना बेहतर है। याद रखें, आपको अपने डॉक्टर से बात किए बिना अचानक इस दवा को लेना बंद नहीं करना चाहिए। यदि आपको खुराक लेने के एक घंटे के भीतर उल्टी हो जाती है तो दूसरी खुराक लें और पूरे दिन भारी भोजन से बचें। इस दवा को लेने के सबसे आम दुष्प्रभावों में सिरदर्द, कब्ज, दस्त और कमजोरी शामिल हैं। चक्कर आना और नींद आना भी हो सकता है, इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता हो। जब आप दवा लेना बंद कर देते हैं तो ये लक्षण गायब हो जाते हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होते हैं तो आपका डॉक्टर उन्हें रोकने या कम करने के तरीके सुझा सकता है। इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको हृदय या यकृत की समस्या है या आपके पेट या आंतों में रुकावट है। इसके अलावा अपने चिकित्सक को किसी अन्य दवा के बारे में बताएं जिसका आप उपयोग कर रहे हैं, विशेष रूप से मिर्गी, हृदय की समस्याओं, कैंसर और अवसाद के इलाज के लिए दवाएं। ये इस दवा को प्रभावित या प्रभावित कर सकते हैं। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो अपनी स्वास्थ्य देखभाल टीम से सलाह लें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।